हे एवरीवन, आज हम बहुत ही अच्छा सा क्लासी रक्षाबंधन लुक कह सकते हो आप इसको, या आप पिंक लुक कह सकते हो। तो ये वाला लुक करेंगे और मेरा ड्रेस भी इस तरह से मल्टी कलर और पिंकिश है, तो मैं अपना लुक भी इस तरह से करूँगी। I hope आपको पसंद आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको पता ही है फेस को प्राइम करना होता है। प्राइमर से क्या होता है, हमारा जो बेस है ना बहुत अच्छा बनता है। उसके बाद हम लगा लेंगे यहाँ पे माई ग्लैम का फाउंडेशन। मैं इतना ले लूँगी और बस इतना इनफ है। और इसको मैं पूरे फेस पे अपने डॉट डॉट करके लगा लूँगी ताकि जो इवनली लगे हमारा जो फाउंडेशन है, और कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम ना लगे और हमारा जो बेस है वो बिल्कुल अच्छा सा सेट हो जाए। ओके, उसके बाद मैं यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर से इसको कर लूँगी ब्लेंड। मुझे ब्रशेस वगैरह इतने हैंडी नहीं लगते, मुझे ये ब्यूटी ब्लेंडर ही अच्छा लगता है। इससे थोड़ा सा आ, जो फाउंडेशन है ना वो अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। हाथ से इतना अच्छे से ब्लेंड नहीं हो पाता, बट ये ब्यूटी ब्लेंडर से बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। इसको आपको क्या करना है, ब्यूटी ब्लेंडर को पानी में से निचोड़ के फिर आपको इसको लगा लेना। तो कितना अच्छा सा ग्लो आ गया। उसके बाद मैं यहाँ पे पता नहीं क्या ढूंढ रही थी, तो हाँ कॉम्पैक्ट। तो इसके बाद हम अपने फेस को कर लेंगे सेट कॉम्पैक्ट से। तो ये वाला कॉम्पैक्ट मेरे पास पर्पल का है और ये भी कॉम्पैक्ट बहुत अच्छा है और इसमें भी बहुत सारे शेड्स आते हैं। तो आप जैसा आपकी स्किन टोन हो उस हिसाब से ये वाला शेड आप कोई भी शेड आप ट्राई कर सकते हो। और मैं इसको अच्छे से सेट कर लूँगी क्योंकि कॉम्पैक्ट से सेट करते हैं तो हमारा बेस हम मतलब अच्छे बहुत टाइम तक चलता है, नहीं तो फिर वो फाउंडेशन निकलने लगता है। उसके बाद मैं यहाँ पे अपने आईब्रोज़ को कॉम कर लूँगी क्योंकि जो एक्सेस पाउडर और फाउंडेशन अंदर फंस जाता है वो निकल जाए। उसके बाद मैं यहाँ पे beauty plan sorry Wet and Wild की जो आईब्रोज़ पैलेट है उससे मैं अपने आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी इस तरह से। मैं बहुत ज़्यादा मेरे आईब्रोज़ ज़्यादा लाइट नहीं है तो मैं ज़्यादा फिल नहीं करती, बहुत हल्का हल्का फिल करती हूँ। और जिनकी लाइट आईब्रो होती है ना उनको ज़्यादा थोड़ा सा ड्रॉ करके सही से आईब्रोज़ को फिल करना होता है। ठीक है, इस तरह से मैं इसको फिल कर लूँगी। आईब्रोज़ थोड़ी सी डार्क होना तो थोड़ा makeup लुक अच्छा लगता है। उसके बाद हम अपना I look start करते हैं। सबसे पहले वाइट बेस इस तरह से मैं अपने आईज़ पे लगा लूँगी इस तरह से बिल्कुल। सबसे पहले जो लाइट वाला जो शेड होता है ना वो आप लगाए, उसके बाद आप थोड़ा डार्क की तरफ जाए। इस तरह से पूरे आईलिड पे लगा लूँगी मैं इसको। और बस उसके बाद मैं लगा लूँगी यहाँ पे पिंक। और ये मैंने लगा भी लिया था और मेरा यह क्लिप शूट नहीं हो पाई थी तो मैं आपको बता रही हूँ। इस तरह से मैंने ये पिंक कलर लिया है। इस तरह से थोड़ा आउटर वे पे थोड़ा डार्क करना है और अंदर की तरफ आपको इनर पे आपको थोड़ा सा लाइट रखना है। इस तरह ये वाला पिंक शेड लगा रही हूँ। और क्रीज़ पे मैंने येलो लगाया था, वो भी शूट नहीं हो पाया, तो मैं आपको बता दूं कि क्रीज़ पे मैंने पहले येलो लगाया था, उसके बाद मैं यहाँ पे लिड आई लिड पे पिंक कलर लगा रही हूँ। तो मैं आपको वापस बता रही हूँ कि ये इस तरह से मैंने क्रीज़ पे येलो कलर, क्योंकि इसमें येलोइश और पिंक का मेरा ड्रेस है तो इस हिसाब से मैं येलोइश और पिंक वाला ही अपना I look कर रही हूँ। तो ये बहुत अच्छा टर्न आउट हुआ था। तो आगे आप देखिए। और उसके बाद मैं यहाँ पे लाइनर लगा लूँगी, तो नहीं, उसके बाद मैं यहाँ पे ये ग्लिटर वाला आई शेडो लगा लूँगी इस तरह से, बस मिडल में हल्का सा लगा लूँगी तो बहुत ही अच्छा सा पिंकिश सा बिल्कुल गोल्डन ग्लिटर वाला I look, एकदम सॉफ्ट, जो हमारा हम कहते हैं ना सॉफ्ट लुक, वो वाला लुक हो जाएगा। बहुत हैवी भी नहीं होगा क्योंकि हैवी अच्छा भी नहीं लगता ज़्यादा। और इस तरह से ये सॉफ्ट लुक हो जाएगा, थोड़ी स्पार्कली आईज़ हो जाएगी और पिंकिश, और बिल्कुल बहुत अच्छा लुक लग रहा था मुझे तो ये वाला लुक। तो आप भी अगर इस तरह से आपके कोई भी ड्रेस है तो आप इस तरह से ये वाला ट्राई कर सकते हैं। और उसके बाद मैं यहाँ पे लाइनर लगा लूँगी। लाइनर मैं ज़्यादा विंग और वैसा नहीं लगाती, मैं नॉर्मल सा थोड़ा सा आ, कर लूँगी। और और ये लाइनर है, मेबलिन का लाइनर है, और इसमें इसको कहते हैं ना बहुत एक डार्क ब्लैक कलर है, एकदम बोल्ड ब्लैक कलर है, ये वो वाला कलर है। एक ब्लैक कलर में बहुत सारे शेड होते हैं, किसी किसी के लाइनर के ब्लैक कलर इतना खास नहीं होता, लाइट लाइट सा लगता है ये, लेकिन ये बिल्कुल डार्केस्ट है, तो ये वाला लाइनर आप ट्राई कर सकते हो। उसके बाद ये मामा अर्थ का जो काजल है ना वो भी बहुत अच्छा है, स्मज प्रूफ है और बहुत अच्छा, बहुत टाइम तक ये आइज़ में टिका रहता है, नहीं तो क्या होता है काजल्स फैल जाते हैं तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, बिल्कुल पांडा आइज़ लगती है तो वो अच्छा नहीं लगता। तो ये वाला काजल बहुत अच्छा है। और उसके बाद मैं एन वाई बे का यहाँ पे कॉन्टोर कर लूँगी, थोड़ा सा मैं अपने फेस को सिजल कर लूँगी। तो कॉन्टोर से क्या होता है थोड़ा सा लुक और भी अच्छा हो जाता है, हल्का हल्का ही करूँगी, ज़्यादा नहीं करूँगी, इस तरह से।